जय महाकाल, जय शिव शंभू। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Tiwari Jyoti Vastu Tips में। दोस्तों, अगर आप काफ़ी समय से आर्थिक तंगी से परेशान चल रहे हैं, आपका नौकरी रोटी रोजगार में उन्नति नहीं हो रही, आपका धंधा अच्छा नहीं चल रहा है, जिस कार्य क्षेत्र में आप हाथ लगाते हैं उसमें आपको नुकसान देखने को मिल रहा है, तो ऐसी स्थिति में आज मैं आपको एक छोटा सा चमत्कारी उपाय बताने वाली हूँ। इस उपाय को आप बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। 29 अगस्त के दिन इस उपाय को आपको करना है। सुबह जल्दी उठ जाना है, स्नान आदि कर लेने के बाद आपको दो लौंग अपने साथ ले जाना है, साथ ही एक लोटा जल और हो सके तो एक बेलपत्र भी अपने साथ रख लीजिएगा। घर में पूजा पाठ करने के बाद आपको दो लौंग, एक बेलपत्र और एक लोटा जल लेकर भगवान शिव जी के मंदिर में चले जाना है। सबसे पहले आपको जो आपके हाथ में कलश के अंदर जो जल है, सबसे पहले शंकर जी के ऊपर स्थापित कलश में थोड़ा सा जल डालना है। श्री शिवाय मंत्र का जाप करते रहना है। फिर भगवान शिव जी के शिवलिंग पर थोड़ा सा जल चढ़ाना है। फिर उसके बाद थोड़ा सा जल बचा कर रखना है। फिर आपके पास जो एक बेलपत्र है, उस एक बेलपत्र को भगवान शिवलिंग की जहाँ से जलधारी बहती है वहाँ पर जस्ट आगे, यानी जहाँ शेषनाग का मोड़ होता है, वहीं पर बीचों बीच में आपको उस बेलपत्र को रखना है और मन ही मन श्री शिवाय नमस्तुभ्यं मंत्र का जाप करना है। फिर आप जो दो लौंग लेकर गए हैं वो भगवान शंकर जी के चरणों में रख के प्रार्थना करके श्री शिवाय नमस्तुभ्यं मंत्र का जाप करके कहना है कि भोलेनाथ, मेरे घर में जो भी परेशानियां चल रही हैं, जो भी तकलीफ़ें चल रही हैं, उससे छुटकारा दिलाइए और मेरे नौकरी धंधा रोटी रोजगार में उन्नति करिए। फिर वापस बाहर आ जाना है। बाहर आने के बाद जहाँ पर नंदी महाराज जी बैठे उनके चरणों में थोड़ा सा जल, दोनों चरणों में थोड़ा थोड़ा सा जल डालना है, उन्हें प्रणाम करना है। उनके कान में आपकी जो भी परेशानियां हैं, जिससे भी जुड़ी परेशानी है, उसे नंदी महाराज के कान में कहना है और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम कहते हुए घर वापस चले आना है। दोस्तों, इस उपाय को आपको करना है। यह उपाय करने से आपके जीवन में जो भी परेशानियां, जो भी तकलीफें चल रही हैं, उससे आपको जल्द से जल्द छुटकारा मिल जाएगा। जय शिव शंभू, जय महाकाल।